Hey guys, my name is Imran and welcome to Surpable. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mv command के बारे में, यानी कि मूव कमांड के बारे में। तो बेसिकली जो मूव कमांड है, इससे हम चीज़ों को मूव करते हैं, जैसे कि फाइल्स एंड डायरेक्टरीज। एंड इसके साथ साथ बेसिकली हम फाइल्स और डायरेक्टरीज को रीनेम भी करते हैं। जैसे आप विंडोज़ में रीनेम करते हो F2 button press करके, इसे हम रीनेम भी करते हैं mv command के थ्रू, क्योंकि Linux में किसी भी फाइल या डायरेक्टरीज को रीनेम करने के लिए कोई ऐसे स्पेसिफिक कमांड नहीं है, तो हम mv command का ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इसमें फीचर देखने को मिलता है। ओके, तो इसके डेफिनेशन पे आते हैं, थोड़ा इंट्रोडक्शन देखते हैं। The mv command in Linux is used to move और rename files and directories, जो हमने अभी बताया आपको। You can use it to move a file और directory from one location to another और change the name of a file और directory in its current location. mv command के थ्रू हम चीज़ों को मूव कर सकते हैं, फाइल और डायरेक्टरीज को एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन की तरफ। नेम चेंज कर सकते हैं फाइल और डायरेक्टरी का करंट लोकेशन के अंदर। Okay, for example, to move a file named file.txt from the current directory to a directory called new location, you would use mv file.txt और यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम। तो बेसिकली ये जो हमारा फाइल है file.txt, ये मूव हो जाएगा हमारे न्यू लोकेशन नाम की डायरेक्टरी के अंदर। To rename a file you would use the mv command like this, mv यहाँ पे ओल्ड फाइल नेम, फिर न्यू फाइल नेम। यहाँ पे ध्यान दो कि दोनों जो है सोर्स और ये डेस्टिनेशन दोनों एक ही डायरेक्टरी के अंदर है। यहाँ पे एक फाइल है old file name and second is new file name. तो बेसिकली अगर mv command का यूज़ करोगे तो ये जो फाइल है इसका नाम चेंज होके न्यू फाइल नेम हो जाएगा। The mv command is versatile and can be used for both moving and renaming files and directories. तो ये versatile command है, इसके थ्रू हम फाइल्स और डायरेक्टरीज को रीनेम भी करते हैं और मूव भी करते हैं। तो गाइस ये इंट्रोडक्शन। अब चलिए हम लैब की तरफ चलते हैं, इसका कुछ लाइव डेमो प्रैक्टिकल हम देखते हैं। ओके, तो हम अपने ubuntu की मशीन पे आ चुके हैं। अभी हम काम कर रहे हैं बेसिकली इमरान की डायरेक्टरी के अंदर, जो कि हमारा होम डायरेक्टरी के अंदर है। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास एक फाइल है imran.txt के नाम से। इसके अंदर जो कंटेंट है वो है hi my name is Imran. Okay, हम जो पहली सिंपल कमांड लगाएंगे वो है mv space file का नाम, फिर हमारा डेस्टिनेशन फाइल का नाम जो कि है yes.txt, फिर करते हैं एंटर। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा जो imran.txt नाम का फाइल था वो रीनेम हो चुका है yes.txt नाम के अंदर। ओके, तो अब ये फाइल yes.txt नाम का फाइल बन चुका है। इसके अंदर जो कंटेंट होगा बेसिकली वो सेम होगा। तो इस तरीके से आप फाइल को रीनेम कर सकते हैं। अब yes.txt है। अब मैं काम करता हूँ, यहाँ पे करता हूँ कि क्रिएट डायरेक्टरी जो कि है mkdir directory 1। अब हम करेंगे इस फाइल yes.txt को मूव डायरेक्टरी 1 के अंदर। ओके, हम लिखते हैं mv yes.txt, फिर डायरेक्टरी का नाम, फिर इंटर, ls करेंगे तो फाइल नहीं है। Cd directory 1 ls, यहाँ पे हमारा yes नाम की फाइल मूव हो चुकी है। फिर आते हैं वन स्टेप बैक, फिर करते हैं क्लियर। अब हमारे पास ये डायरेक्टरी है डायरेक्टरी 1 के नाम से, इसके अंदर जो फाइल है ls -r वो है yes.txt। Okay, और हम यहाँ पे ls करें तो यह डायरेक्टरी 1। अब हम सिंपली कमांड लगाते हैं mv directory 1, फिर यहाँ पर लिखते हैं डायरेक्टरी 2। अब करते हैं एंटर, तो आप देख सकते हैं इस डायरेक्टरी का नाम हो गया अब डायरेक्टरी 2, ये रीनेम हो गया। फाइल के साथ भी सेम केस था और डायरेक्टरीज के साथ भी सेम केस होगा। अब यहाँ पे कर सकते हैं cat directory 2 yes.txt, तो हमारा एक सेकेंड कमांड मिस्टेक हो गई है। ओके, तो हमारा कंटेंट जो है कि सेम दिखने को मिलेगा। अब हमारा डायरेक्टरी का नाम डायरेक्टरी 2 है, लेकिन हमारे पास अब दूसरी डायरेक्टरी नहीं है, तो हम काम करते हैं mkdir directory 3 के नाम से हम क्रिएट करते हैं। तो हमारे पास डायरेक्टरी 3 नाम की डायरेक्टरी आ चुकी है। अब हम काम करेंगे mv directory 2 directory 3। अब इससे क्या होगा, हमारा जो डायरेक्टरी 2 है वो बेसिकली cd directory 3 के अंदर आ चुका है और इसे हम इसके अंदर जाएं cd directory 2, तो इसके अंदर हमें yes.txt का फाइल देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आप mv command का यूज़ करके चीज़ों को मूव कर सकते हैं। आप एब्सोल्यूट पाथ भी दे सकते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं, एक स्टेप बैक आते हैं और मैं करता हूं डायरेक्टरी 2, तो बेसिकली यहाँ पे सिर्फ डायरेक्टरी 2 है। और हम बात करें यहाँ पे अगर होम डायरेक्टरी पे जाके, यहाँ पे डायरेक्टरी 2 नाम की डायरेक्टरी नहीं है, तो हम चलते हैं वापस इसके अंदर। ओके, cd directory 3। Okay, हम करते हैं mv directory 2 और यहाँ पे हम लिखते हैं एब्सोल्यूट पाथ जो कि है होम।
JSON, फिर करते हैं एंटर। तो यहाँ से डायरेक्टरी 2 मूव हो चुकी है। हम आते हैं होम डायरेक्टरी पे, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डायरेक्टरी 2। ओके, फिर करते हैं cd directory 2 ls cat yes, तो हमारा फाइल यहाँ भी आ चुका है डायरेक्टरी के साथ। इस तरीके से हम एब्सोल्यूट पाथ का इस्तेमाल करके भी चीज़ों को मूव कर सकते हैं। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही था। उम्मीद आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.